पर पॉसर जी एक ना थे पेशन को याँ बंदे भी कारदे रेंदे ने आगले दिन दी गले मैंच दे अच्छो लोगी मैच भी इंदे उन्दर दे अज़ार पडिक्शन कार देने ने लया फिर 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 उन्वाधा मेविड टूक ऐब देने लिए लिए अगली जान दी वह मुफ्तिसार साय जो वतिक्ता को खरिय त्यूझा है मुफ्तिसा ला यक्र टपशु का ठाओ जो चलो जी आजा ज órठी मुफ्तिसाहब। हाँ जी मैं ते बहुत कटा आ जा रहे हैं जी वालेकम स्लाम जी वालेकम स्लाम ते ऐसे चोदी साफ दी ब्राड लगी है मैं का चलो दौा स्लाम ही हो जे हाँ जी ते सब दोस्तानों एद मुबारक कोई खेर अच्छा जी की मोदू चिड़े आजी कोई थोड़े दसो एजी अपना मुफ्ती साब मुजू एछिड़े आए अच्छा यार जड़े दोस्ता माई को अपन उन्दा शोर आए ओ प्लीज बंद कर लिया करो जी मुफ्ती साब मुजू एछिड़े आए के एविडेंस आफ गार्ड के खुदा दा वजूद है या नहीं है अगर कोई बंदा साथ असी मन देया ते साथे को की एविडेंस है और अगर को साथे को बंदा एविडेंस मंगे कि तुस्य यह खुदा आते बलीव कर देओं कि तोड़े को बिलीव करना वास्ते की एविडेंस है केड़ी बिर्बने आते तुसी ख़दानों मन देओ तो चोधिस साफ माज़त माज़त मैं अधर एक तोड़ी गालट हो किये एए रहाइसाब एदर ना मुफ्ती साफ दा जड़ा उपीनियन ना है दर रिकोर्ड कर लगाना मैं दर चला हूं ते फिरमा तो आड़े को बाद चुबाद सब्सक्राइब नहीं एसा उस राजपूत स सब्सक्राइब मैं कोई होर दोस्त कर सकता का लगा किया हूं करें ने रहाइसाब तुसी एवना मुफ्ती साफ दो पीनियन जड़ा रिकोर्ड करेया दिदे फिरमा सुना दिन्शाब मुफ्ती साहब पहला टापक ते एक होर सी लेकर उनु छड़ने आए ऐस टेम ते चलता पहलता है कि अगर को साड़े को पुचले कि तूसी तोसी आपना मी ज द्रास देंगो, के तुसी वजूद तोस्हा स्वाल किते नियु जै मैं मैं स्वाल दे किता है कि मैं कुछ हैसे बंदयां देनाल मेरी डिस्कुशन होई ए जिनाmi ना मेंने मुत्मिन कर सकthis किया मशाल दे थोरते श्रीशेंट्ली एक मुफती स loud बड़े मिपर्या अपने अजीज ने और मिन्हों अखनक लगे बैठ्टी दूम्हित याखनक अफ़्च मैं खुदान Bennett मैं मजखब नुनि मनत ऊबंद मैं क्या। इस कि मैं तुम मजब नुई नहीं मैं दा रिस मैं … नारमल जे तरीके नहीं पुचेया मैं ऐखे नहीं मानदा अन्द आज ऐ। मेरे को भी कोई खास मुफ्ती साहब इलम नहीं से यहां सबूत नहीं से जला में अगे राख़दा के क्यों सबूत नहीं है आई सबूत मन सो मैं सोचा के बजाएस दे मैं खुद दोस्ताना डिसकेशन करां कि अगर अगर असी खुदानों मनने तो साड़े को सबूत किये और अगर साड़े सामने कोई सवाल कर दे असी उन्हों मुतमिन के में करना है जी मुफ्दी साब बात ये है कि जब किसी भी स्वाल के उपर जवाब दिया जाएगा तो उसका कोई जवाब देने के कुछ असूल जावते काईदी है देखा जाता है साइल को देखा जाता है कि साइल के कौन से है साइल की कैफियत देखी जाती है साइल के मौामलाद देखके फिर मुझीब जो होता है जवाब देने वाला वो जवाब देते है अब देखें कि यही सौाल के खुदा का वजूद है कि नहीं ये सौाल एक मुसल मान का है तो जवाब कोई और होगा अगर किसी गहर मुस्लिम का है तो गहर मुस्लिम के अंदर भी कैटागरी है आया ये क्रिस्चन है तो उसका जवाब जनाब दिया जाएगा उसको बाइबल के अंदर से अगर वो यूदी है तो जवाब दिया जाएगा तालमूद से अगर जिनाब देखा जाएगा कि ऐसा सुआल करने वाला हिंदू है तो उसकी जो मजभी किताब गीता गरंथ है उससे जवाब दिया जाएगा अगर कोई मुलहिद है जो किसी दीन मजभ पे यकीन ही नहीं रखता तो फिर जवाब उसको अकली दलायल से दिया जाएगा तो आप यह चलो हाँ तो अब ये है कि इसलिए मैंने पूछा था कि साहल को नहीं तो आपने का जी साहल मैं हूँ कि साहिल का स्टेटस क्या है फिर मुझीब जो है ना उस तरीके से उसको जवाब देता है अब देखे एक आप मुलहिद है तो आप ये स्वाल कर रहे हैं तो आप तो किसी चीज़ को मानते नहीं ना कुरान को ना हदीश को ना जनाब गीता को गरंथ को ना रमाइन को ना वैदों को ना बाइबल को तालमूद को कोई किताब कोई दस्तूर आपके पेशे नदर ने क्योंकि मुलहिद जो होता है वो किजी चीज को नहीं मानता वो सिर्फ अकल को ब्रुवेकार लाता और अकली चीजों को मानता और अकूलात के ओपर वो यकीन रकता है ठीक होगा अच्छा पहले तो ये बात कर लेते हैं कि आप क्या समझते हैं चोजी साब के इस काइनात का जब कोई क्रीटर नहीं है तो क्या ये काइनात खुद भुद चल रही है हाँ मैं यही समझता हूँ खुद भूद चल रही है तो काई नात के अंदर तो बड़ी चीज़ है अच्छा दिक से और दोस्त का अच्छा बुफ्ति साम माफी चाहता हूं एक बात अच्छा दोस्त तरह करें कर दो कर दो दो आच्छा दोस्त करें है सुरी गो हेड़ प्लीज और मैं भी समझ सकू हूँ अगर मैं खुडा को माती। तो फिर आपकी सीयस को ना ना बलाएं हमारे स綁ने आप मुजूद है ना तो बस बात करती हैं जो सुआल जो आप हम ले किसी ओर से किरने है वो ही सुआल जोब हम आपसे कर लेती हैं नहीं नहीं सार स्वाल जो आप मुफ्ती साव करें पर मेरी पॉजिशन भी समझें ना पहले थोड़ी सी जी जी मेरा मतलब ये है कि मैं चूंके इस बारे में अभी तहकीक शुरू की है हो सकता है मुझे मेरे पास आपके बेशमार स्वालों के मेरे पास इलम ही ना हो और मैं तो क्यसे जवाब दूँगा तो दोस्तों का वक्र जाया करूँगा तो अच्छे चले पिर में मुझे बोले दें बैतर एक को ऐसा बन्दा आजे काफी इलम हो तो वो हो सकता है दोस्तों का वक्त जाया ना हो लोगों को बेहतर इन्फरमेशन मिले जी मुझे बोले जो आप की कैफियत है ना कि मैं अभी तख्कीक कर रहा हूँ रिसर्च कर रहा हूँ पका मुलहिद बनने की तो दुनिया का कोई साथ भी मुलहिद आप उठ का कर देखें वो उसकी यही कैफियत है दुनिया का हर मुलहिद हमारी बड़ी मुलहिदों से गुफ्त गुई है किसी के पास भी कोई इलम नहीं होता बस मैं ना मनूं का उन्होंने लगाया होता है तो कादियानियत एक चीज़ ऐसी है कि कादियानियत की जो इंतहा है न वो करदा कर देती है उसके इमान को भी वो ऐसा argument कर देती है कि उसको फिर कोई निया का कोई दीन मख़भ उसको पसंदी नहीं आता वो कहता है कि मैं लामजहभी Concept का वकाहिल हूँ मैं अब किसी मखभ में नहीं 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 गाँ मारे लिए अगर आप के देन मेंशे शकुक या शुभात या आपकी आप कहरें मैं अभी रिसर्च कर रहा हूं पका मुलहिदोंने की तो चोज़ साब ये तो असान है मुश्कल ही कोई नहीं दुनिया का सबसे असान काम है इनकार करना सब से असान काम है और इसका इसका ये कोई मुश्कल ही नहीं होता बस अराम से इंकार कर तो मैं नहीं मानता वहीं मुलहे दिन क्या करते हैं कादियन ही क्या करती हैं इंकार ही तो करती हैं करते हैं हम नहीं मानते करोड दलील दे लें नहीं मानेंगे तो ये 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 सब से असान का में ना मनना मैं नी माननाओ अच्छा अब अखलेंगे अब मुफ्ती साल इस तरह नहीं मज़ा आएगा मेरी बात उन्याब तो दो दोस्त हैं Whoa हम ऐसे करते हैं दो दो मिन्ट बात करते हैं ताकि को थोड़ा सा आगे काम चले है तर वह दो तो फिर आप बोलेंगे और मुझे स्वाल करने की कर मौका नहीं मिलेगा जी आप बोलें तो फिर मुझे बताइएगा फिर मैं बोलू अच्छा ये जो दो दोस्ता हैं दो आइडिया हैं इन में से कोई दोस्त बात करना चाहता है एक दो मिंट ये एक दो हमने दोस्ता एड किये हैं इन में से किसी ने कोई बात करनी है नहीं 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 मुझे साब बैठे हैं बात नहीं कर सकते हैं आप बात करें बड़ी मेरा बात करें अच्छा ये एक और एक और आइडिया है वो रेड कलर की आपने बात करनी है अच्छा जी ठीक है अच्छा मुफ्ति सब बात ये है आपने हस्ती बारी ताला का वजूद के बारे में बात करनी है कि ये एविडेंस है खुदा के होने का ठीक है न जी मुफ्ति सब आगी सम आवाज आ रही है दोस्तों को मेरी एक म्यूट किया हुआ है आप जब मुझे जाज़त देंगे ना फिर मैं माईक ओपन करूंगा और बोलूंगा हाँ जी अगर हम इस बात पे श्रू हो जाएं कि जो काद्यानी हैं वो मुल्हित बनाते हैं सिर्फ तो यह भी स्टेट्मेन्ट मेरा ख्याल मैं ठीक नहीं है स्वाल इतना सा है साधा सा कि हस्ती बारी ताला का खुदा है उसके बारे में कोई आविडेंट साप दें और वो मैं आप से सुनना चाहता हूं जी मुफ्ति साफ अचा ये जी एक मैं आप कुछ सुवालादा आप से करना चा रहा हम आप कहे रहे हैं कि काइनात खुद बूद चल रही है अज़ खुद चल रही है मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कुरान ने हमें बताया था तो मुलहित है तो कुरान को नहीं मानता लेकिन हम चुछे मुस्लिम हैं और ये हमारी मुस्लिमा किताब है तो हमने तो कुरान को इमानने है ना उसको इफालो करने है कुरान कहता है कि अपने उपर गोर करो तुम तफक्र क्यों नहीं करते तुम तदबूर क्यों नहीं करते अपने उपर गोर करो तुम मुझे तक पहुंच जाओगे अब हम अपने उपर गोर कर लेते हैं तो मुझे तखलीके इंसानी के बारे में थोड़ी सी गुफद्गू क फर्ज के उन्दर जमा हुता है फर्ज उस दाखली रास्ते को कहते हैं के जहां पर दخूल होता है मद्दा वहां पे जमा हुआ हुआ है दूनों का नर अब वहां से एक ट्यूब है एक लमबी सी वो जाती है एक मकान के इंदर जिसको रहमदानी कहती है वो मादा की रहमदानी तक वो एक गली है वो एक ट्यूब है वो एक नाली है जो उस रस्ते की निशानदी करती है अब वहाँ पर जाकर वहाँ पर गेट लगा होता है दर्वादा लगा होता है अब वो गेट खुलता है और मकसूस तरीके से खुलता है इसको डक्टर जानते हैं यूट्यूब के ओपर वीडियोज भी मुजूद है आज की दुनिया के अंदर मुझे बात यहां से शुरू करनी है कि अगर अज़ खुद सब कुछ हो रहा है चलो मान लेते हैं कि माददा नकालना मर्द का काम है औरत का काम है लेकिन वो तो गया था जाके फरज के अंदर जाके गिरा था वहां से हजारों जरसूमे मर्द के हजारों जरसूमे औरत के उनके अंदर एक एक जरसूमा आपस में मिलता है ये मुलाकात खुद भुद कैसे हो गई फिर दूसरा स्वाल ये स्वाल नोट कर लें ये बाद में जवाब दीजेगा फिर वो एक लंबी सी जो ट्यूब है उस ट्यूब के अंदर वो चल के जा भी तो वो जान तो नहीं उसके में पड़ी अभी तो वो बे जान है पहले उनकी मुलाकात हुई फिर वो चल के वो दोनों गें है जनाब रहमदानी की तरफ किसने बताया के रहमदानी की तरफ जाना है वो बाहर क्यों नहीं की रहा वो जब स्तंजा की जा था वो जाहिल क्यों नहीं हुआ वो गया क्यों है उतर की वो नीचे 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 गिरा उपर चड़ गया है ये है दूसरा सुवाल तीसरा सुवाल रहम दानी कात और दर्वादा बादा झाल तीसरा सुवाल तीनों सुवालों से आप क्या साबत करना चाहते हैं आप जब साबत करने की कोई दलील देंगे कि ये मुझे साबत हो रहा है तो मेरी समझ में आया तो मैं समझे जोगा येस बिलकुल आपड़े सही फरमाया अगर मेरी समझ में ना आएगा तो मैं कहूंगा सोरी मैं मुझे साब आपकी बाद से इतफाक नहीं करता तो आप इन तीनों सुवालों के बाद आगे क्या साबत करना चाहते हैं जी सार आपकी बारी है अच्छा गुजारे ये है के सौाल का जवाब आप नहीं देंगे तो ये तो वही बात हुई ना मैं ना मनूँ मैंने तो पहले कहा था कि इलहादियत और कादियानियत का सरचश्म है मैं ना मनूँ देखें तो मैं तो इदर ही लहूँगा ना मैं तो अग्या दोड़ पिछा जोड़ तो नहीं ना करूँगा थाबत हमने करना है वजुदे बारीतारा साने बारीताला अल्ला पाक का वजुद थाबत हमने करना है लेकिन उसके लिए लाने हमें काईदा को लिया दिया था कि अपने उपर गोर करू अपने नफस के उपर गोर करो तुम्हें ला मिल जाएगा थापत हो जेगा कि अल्ला है इस काइनात का कोई खाले के क्रियेटर है इस काइनात का चलाने वाला इस कारहने कुद्रत को चलाने वाली कोई जात है ये खुद भूद नहीं हो रही सुआल आपका ये था इत्राद ये था कि बाई ये काईनात खुद बूद चल रही है मैं कह रहा हूं कि नहीं चल रही उसके लिए हमने आप से तीन सवाल किये है उनके जवाब दे देंगे तो थाबत हो देगा कि काईनात खुद चल रही है या नहीं चल रही बस पहला सवाल ये था कि मादा मनविया जब फरज के अंदर गी रहे तो नर और मादा का जो जरसूमे है वो एक जगा पे जमा किसने कराए वो खुद हुए अगर खुद हुए तो एक हजार जरसूमा था मादा मनविया औरत की मादा मनविया में हरजार जर्सूमा था नर के जर्सूमे के अंदर वो खुद भुद सारे के सारे ही क्यों नहीं मिल गए सब को मिलना चाहिए था फिर सब भी आपस में मिल जाते तो एक हजार बच्चा पैदा होना चाहिए था हलांके एक बच्चा पैदा हो रहा है अभी तो पार्टी शुरू हुई है पहला सुवाल है ये वो किस ने उन दोनों को एक किया कौन थी ताकत थी कौन थी ऐसा बताईए मुझे इसको आप वकत कानी कह के इसको स्टोरी कह के आप जानने चुड़ा सकते मुलहिद को इनका जवाब देना पड़ेगा अगली अगला सुवाल ये था पहला सुवाल के जवाब सुन ले फिर आप स्टेब स्टेब मुझे साथ चलते हैं ठीक हैं आपका ये फरमाना है कि वो एक क्यों नहीं मिला ठीक है एक क्यों मिला है सारे क्यों नहीं मिल गए तो इसके इससे आप क्या साबत करना चाहते हैं फि फिर देह लें, आप मुझे बता दिया करें कि भई अब आप बोलें। भब आप बोलें। मैं हर हर बात के हैंड पर कह दिया करूँगा कि अब आप भड़ें। आप बोले यह अधर प्रम है, कि और यह जू फरूर है कि एक मिला हजारों क्यों नहीं मिलें इसका जवाब दें ओके मैं जवाब देता हूं लेकर आप एक मलाने से साबद क्या करना चाहती है जी अच्छा गुजारे यह है कि क्योंके चोज़ी साब कह रहे थे अब आप बात करें ठीक है मुफ्ते साब ठीक है जी ठीक है पहला सुआल यह है कि जब यह खुद भूद साब कुछ हो रहे हैं अभी तो मैंने यहां से बात शुरू की रही है कि वो मादा मनविया कैसे बना किसने बनाया उससे नहीं मैं तो दरम्यान से काम शुरू कर रहा अभी इसके उपर भी बात नहीं कर रही कि वो मादा एक एक छोटी से मेरी बात सुन लें पर सुरी आम सुरी आपकी बारी थी जी सुरी गो हैड बात का वैसे मज़ा मुझे अब नहीं आएगा नहीं मैं सुरी मैं मादा करता हूँ वो मैंने बोल पर आप नहीं बोलूंगा यह आप बोले जब आपको मुका मिले न चुरों सब जितनी मर्दी बात कर लिया करें कोई मस़्लई नहीं है हम दोनों दोसे अपस में बैटे हैं बंदा खुली-डुली बात कर सकता है लेकर कम मत कम असूल जाबते के ताहत गुफ्त गो ना तो सुने देखने वालों कोई को मज़ा आएगा भी रिकार्डिंग भी चल रही है लोग यूट्यूब पर भी जाके सुनेंगे तो उनको मज़ा नहीं आएगा फिर ये पहला सूल है आज इसका आप हैं मुनकिर खालिक के ये नहीं खालिक को नहीं है आप क्रियेटर के मुनकिर हैं आप सन्य के मुनकिर हैं मैं उसका जो है ना इकरार करने वाला हूँ उसको साबिश करने वाला हूँ मैं मानने वाला हूँ मैं मुअमिन हूँ इमान लाने वाला हूँ तो मैं ये कह रहा हूँ कि देखें हमारे अल्ला ने हमें कहा था कि अगर तुम मुझे पाना चाहते हो तो उसका बेहतरीन तरीका यह कि तुम अपने उपर गोर करो अपने नफस के उपर गोर करो तुम मुझे पा लोगे तो हमने यहां से बात शुरू की यह कि देखे मादा मनमिया निकला है हजारों जरसूमे हैं मैंने तो एक हजार रखे हैं वैसे लखों की तदाद में होते हैं जाके देखिए रिसर्च करिए आपको पना चलेगा हम फर्द कर लेते हैं कि एक हजार जरसूमा मर्द का है एक हजार जरसूमा औरत का है पहला सुआल यह है कि वो हजारों के हजारों या पस में क्यों नहीं उन्होंने मुलाकात की दूसरा यह था कि उन मेंसे सिर्फ एक एक ने मुलाकात की ये तो इसका जवाब नहीं आप दे रहे ये खुद भूद नहीं हुआ खुद भूद कैसे हो गया बताईए उनको कोई टांगें लगी ये वो उनके अंदर क्या जान है या मतलब वो कोई आपस में बातें करती है या उन्होंने कोई विया किया था या मतलब ये कि कोई उनको अमोर कंट्रोल लगा हुआ है या कोई उनके अंदर कोई सिम डाली या कोई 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 बताएं तो सही ना खुद मुद कैसे हो गया ये बताएं इसका जवाब देना है जनाब जब जवाब देंगे तो बात अगे चलेगी अब बाब बोले जी मुद्धिसाँ मैंने अर्ज़ किया पहले भी कि आप जो एक पहली तो बात ये है कि जब आप हस्ती बारा इतारा का सबूत देने के लिए ये है कि आप आपने आप पे गोर करें तो सबसे पहले आप जरसूमे पर क्यों पहुंच गए हैं बाकी जो वजूद है उसमें कोई चीज नहीं है गोर करने के लिए जी आपकी बारी है यार चुझे साब फिर तो कोई बात तो ना ना होई ये तो वो ही मैंना मानू मैंने तो पहले कह दिया था मैंना मानू ये पहली सीड़ी होती है एक मुलहिद की एक कादियानी की वो कहता है मैंनी मान था ये तो वही बात मैं सवाल किये जा रहा हूँ तीन चार्टर ने हो चुकी अभी तक आपने कोई उसका रती बराबर को जवाब ने दिया आप उल्टा मेरे उपर स्वाल काइम का रहे हैं नहीं जी तुम बताओ क्यों चलो ये कुँन थी ये कोई नहीं आप बात कर सकते हैं आप जितनी मर्दी बात करिएगा मेरी ये आखरी बात थी मुफ्ति साब मैं ने ये पूछा है कि जब ला का हुकम है कि मुझे पाने के लिए आप अपने उपर गवर करें आप मुझे पालेंगे तो आप अपने उपर गौर करने के लिए सब से पहले जरसूमें पर पहुंच के बाकी इनसान का हर हिसा जो है वो गौर करने वाला नहीं था सब से जरूरी यही हिसा था यह मेरा स्वाल है कि क्या या हस्ती बारी ताला ने जर्सूमे के बारे में खास मेंशन किया हुआ है कि इस पर गोर करें जी मुफ्ती साथ एक आपने उपर गोर करने की अब्तिदा जो होती है वो जर्सूमे से ही हो रही है ना भाई तखलीक इनसानी की इबतेदा और जो मबदा है वो यही जल सुम्ही तो है इसलिए मैंने यहां से बात शुरू की है मैंने सर मू नाक कान आख टांगे से बात नहीं शुरू की क्योंकि यह बात की बाती है इस पर भी बात करेंगे लेकिन बात में अभी जो अबित बात शुरू कर रहे हैं के इनसान की तखलीकत की मराहल कहां से शुरू जूए के बहुत बड़े सुआलात हैं अभी तो सुआलों की एक लंबी कतार है पूरा इनसान बनने तक बाहर निकलने तक हजारों सुआलात है मेरे एक मुलहिद से अभी तो पहले स्वाल के अंदर या आपकी यब निकल गई है माधरत के साथ मैं मुलहिदों को मुखातब कर रहा हूँ आपको नहीं जी बोलें आप चोधरी भाई जब आपको ये मालूम नहीं है कि वो जर्सूमा जो है वो किस तरह इनसान बना है तो आप ये कह सकते हैं कि मुझे नहीं पता फिर मुबश्र साथ बताएंगे कि वो कैसे बनाए तो अल्ला थाबत हो जाएगा जी अच्छा अगर आप माइंड ना करें आप भी आएंगे हैं हमें आपका नहीं पता तो बले हो सकता है आपसे को अच्छी इंफर्मिशन मिले आप बलीवर हैं नान बलीवर हैं ताके नान बलीवर की साइट हो या बलीवर की पता चले थोड़ा सा जी मुझे असल में पता कुछ नहीं है ख़दा है या नहीं है ये भी मुझे पता नहीं है भी जो मश्र साब कहा रहे हैं कि वो जरसूमा जो है उसके प्रासेस के बाद वो इनसान कैसे बना ये दर्वादे किसने खोले ये मुझे भी पता नहीं है तो मुफ्ती साब बताएं किसने खोले नहीं मैं वही अर्ज करता हूँ आप से थोड़ा सा मज़ीद एक होते हैं जो बिलकुर नहीं मानते हैं एक होते हैं वो कहते हैं कि में भी है लेकर मुझे पता नहीं हैं आप उस पॉजिशन में हैं हा नहीं मुझे देखे ना बात ये है कि मैं ये नहीं कह सकता कि वो नहीं है खदा नहीं है मुझे तो ये पता है कि क्शूच करना पदेगा कि भी जो ज्रसूमक की बात कर रहे हैं मुश्र तो यही बताएंगे ना कि वो जर्सूमा लांने कैसे उद्धर किया है。 कैसे वो उर्प्रेवादा कोला। यह था उज्छाया क्रहें हुएं था थे लिंसाद किर रहे हैं। जो आप पहले दे देंगे तो फिर मैं थाबत में कर दूँगा, जो आपका जवाब होगा ना, एक मिना सुलना है, जवाब है कि हमें नहीं पता, मुझे बोलने तो देना, आपने बोला है, आप मुझे भी तो बोलने देना, या तो अगर आप दोनों ने बैठके यां गुफ ने यह में तरीका बताया था या अयुहन्नास तमाम लोगों को अल्ला ने मुखातब किया यहां मुसल्मानों को, काफरों को मुलहिदों को, नहीं सब को सब को, सब बीच में आगे या अयुहन्नास इन कुंतुम फी रईबिं मिनल अबसी एई लोगों, अगर तुमें क्यामत के दिन जीने में कुछ शक हो तो क्या करो फाइनना गोर करो किस चीज़ के ओपर गोर करो फाइनना खलकनाकुम मिन तुराबिं तो गोर करो कि हमने तुमें पैदा किया मिटी से सुम्मा मिन नुतफातिं फिर नुतफे से सुम्मा मिन अलाकातिं फिर अलका से सुम्मा मिन मुदगातिं अभी तो ये बाते तो मैंने आगे सारी करनी है अभी तो इबतदा पानी की फुटक से बात शुरू है मिन नुतफा से मैंने बात शुरू की है मैं कह भी रहाँ कि हम قرآن को मानते हैं, قرآن के बलीवर हैं قرآن ने हम एक दस्तूर और रसूल बता ए, हम उस असूल के पबंद है, मैं नूत्वे से बात शुरू कर रहा हूँ मिन नूत्वातिन सुम्मा मिन अलाकातिन उसके अपर बात बात करती है मिन मुद्वातिन क्वार बाइप बाहिए तो एक मिन्ट करें लिश्र करेंॉ soprattutto क्वाइब कोई हूं आपके बाता ही ना तो बोलना क्या आपने या तो कोई हो ना आपके बोले हमारे पास तो भाई बाते हैं हमने तो प्र टाइं बी स्याधा लेना है आपके पास जब बोलने को कोछ अहीनी तो आमने बोलना क्या टाइम बी तो थोड़ी लेना मु फूरीसाब ऐसे करते है, अगर माई्ड़ ना करें, मैंने आफको जासे, तो बास जे ढायत आपने लेनी है हमें आपने समया है वह बताईए ज़रा के हजारों जर्सुमे थे मर्द के हजारों थे और हुरत के उनके अंदर से एक एक ही क्यों मिला बकाया क्यों आप सकूं है سर अगर मांड ना करें जो भी आपकी I-D है आप क्या I-D use का रहे हैं ताके मैं उस I-D सब को पकार सकूँ कौन से दोफिसाब को मुफिसाब को मुफिसाब को तो मैं मुफिसाब कहता हूं लेकर आपकी I-D क्या नाम से पकार Zapको अकी Master Master स Crazy Master सबяться लिए लगी मुझे जो दो दोंब बोले आप नहीं समझाई चले डाक मास्टर डार्ट मास्टर चले एनिवे मास्टर साहम मैं कालों गां ओके सो मास्टर साब मुफ्ति साब देखें मैंने आप से रिक्वेस्ट किया था कि मैं चुंके लर्नर पॉजिशन पे हूँ अभी वेरी बिगनिंग तो मुझे फील हो रहा है कि मास्टर साब मुझसे बेतर गुफ्त को कर सकते हैं मेरी ये फीलिंग है तो आप दोस्त कांटिन्यू करें और आपने जो स्वाल किया है कि वो सारे जरसूं में मिलने की बजाए एक क्यों मिलता है जी मास्टर साब आप एक मिन्ट बात करें प्लीज जी गो हैड अगर हम बीच में एक तीसरा बंदा डाल लें जो के फैसला भी कर सके तो डिबेट को मैनेज कर सके अगर आप इजासत दें तो राजा जवेश साब को हम बीच में डाल लें हमारे फैसला हवाम खुद कर रहेगी जोदरी साब पर आप डिबेट करूएंगे अगर मैं एक रहा हूँ मैनेज करना है तो मैं दोनों दोस्तों सो को रिक्वेस्ट कर दिया करूँगा कि आपकी बारी है आपकी बारी है मैं मैनेज कर रहा हूँ नहीं वो वो भी है और साथ ये भी बताएंगे ना राजा साब के जहां पर मैं जवाब नहीं दूँगा तो ये राजा साब मुझे कहेंगे मुफ्ति साब आपने इस चीज़ का जवाब कोई नहीं दिया ये जवाब आपके उपर अगर सालस बनाना चाने आगे अगर हमारी तरफ से जवाब नहीं हो गा मकम्ल है तो राजा साब उसकी क्रेक्शन कर देंगे क्यों राजा साब आप सौन रहे हैं कि फोगे हैं झाआए मैं मैं सूल रहा हूँ घृ जूरा कि यह आप थोड़ा सा बैलंस कर रहेंगे जी मैं स है वर यह भी एकस कादियानी हैं। और चोजी साब भी…. ना मतलब वही ना सारे मुफ्ति साप बात यह हम यहां पर दोस्त बैठे ई लिर्ण करने के लिए हस्ती बारी ताला के पारे में कुछना हम एक दूसरे पर तनकीद करने के लिए नहीं बैठे कि मैं कहों कि आप उल्हें प्श्या ति culminताते को आपने परना भाई है आपने दे सकते मुफ्ति साथ के मैं लाजिक दूँगा मैं किसी मजभ की दलील नहीं दूँगा अब आप आगे हैं सूरत की एक आयत पे खुद अपना जो मियार आपने शुरू में दिया उसको छोड़के आपने एक पोली बुक को पकल लिया आपने दलील देनी है एक एक मिट रखें बस आप दे चलते हैं आपने मुफ्ति साथ दलील देनी है ना कि कुरान यहां रखें और हम कुरान के उपर बात करें यह तो बात ही नहीं है आपने हस्ती बारी ताला के लिए कोई दलील देनी है कि मैं यह ह मिन्ट कर लें मुफ्ति स Кон न कर लिए कर लिए करेंगे मास्टर सावं एक मिंट बात कर लेंगे अगर अगर उन्नीकि दो मिन्ट में पहले मकंमल हो जह तो आप एक मिट कर लेना मास्टर साथ मुफ्ती आपकी बार शुरू होती है आपने दलील देनी है फिर गटान को सामने रखना आपने फर्माया था जो बंदा कसी मजभब को नहीं मानता जस्ट मुलहद है उसके लिए दलील होती है फिर करण या तुराथ या अंजील नहीं होती जी मुद्य साहब आप की बारह यह दो मिनट जी मेरा टायम शुरू हो गया है तो मेरा वो ही साब का मैं गुफ्तकू कर चुका हूँ जब मुझे उसके जुआ मिल जाएंगे तो इंशाला ताला मैं आगे गुफ्तकू बढ़ाओंगा मेरा टाइम खतम हुआ अब बोलिए क्या हो गया लेकिन इनसान तो है ना इनसान के लिए एक बात एक लिए होती है काफी बस वो बार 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 तो बंदरों के लिए होती है तो ये है कि बस मैंने बात कर दी हूए मुझे उसका जौा मिल जाएगा तो इन्शाला मैं आगे बात चलाओंगा मेरा टाइम खतम हुआ अब बात करें तो ना तनकीद हो सकती है ना तन्ज हो सकती है ना आप किसी को बंदर कह सकती है आप इज़से उनको बलाएंगे वह इससे आपको बलाएंगे यही मियार होगा उसके आपना देड़र तो बंदर थे ना मूलो है तो खुद कहतें हैं जाम पहले बंदर ना में ना बलाओ ये बात राया साब राया साब वहाँ बात करें इस पर एक मिन्ट अगर बात करनी है तो मैं ये आपको कह रहा हूँ कि मैं डाक्टर लाली स्पिरिट साब नीचे बैठे हैं उनको उपर ले लें मेरा ख्याल में वो साइंटिफेकली भी और रिलिज्जिस पॉइंट अफ यू से भी आपको राजा बाई मगर राजा बाई मैं तो मुबश्र शाह से बात करना चाहता हूँ इसी मौदूब मैं बशच्र शाह साब मुफ्ती हैं आज वो पर राजा साम बशच्पभाई से बात होगी फिर मुफ्ति मैंने डाक्टर शाह की आईडी देखी थी पहले भी तो मैंने जान बूझ के इगनोर इसलिए किया था कि शायद वो इस पर बात ना करना चाहें तो म लेकर ये हमारे मुहत्रम हैं लेकर ना ये तनकीद करेंगे इस तरह की तन्जिया ना वो करेंगे बांदर बग्यरा नहीं कहेंगे हाँ किसी थियूरी की बात है तो वो जायज है कि भई मुलहिद ये थियूरी पेश करते हैं और हम ये थियूरी पेश करते हैं बांदर बग्यारा नहीं है, यहां पर में बात इसे कर रहा हूँ, मैंने कभी नहीं कहा कि मुबशर साभ या पहले की जनरेशन जो है वो कहीं बंदर से होके आई है, मुझसे पूछेंगे तो मैं बता दूँगा फिर मुझे यह बांदर कहते रहे, मुझे कोई इतना प्राप चले जी आपकी बारी है दो मिन्ट बेशक आप एक मिन्ट बोल लें या दो मिन्ट बोल लें ओके जी ओके थैंक यू अच्छा एक तो ये बात है कि सुवाल हमारा था जो के मेरा था यानि जो चौदी साहब ने शुरू किया था सुवाल ये था कि आप अल्ला तहला की दें लेकिन उसके जवाब में मुबशर ने ये बताया मुबशर ने ये कहा कि आप मेरे एक सुवाल का जवाब दें तो ठीक है अगर वो ये कहते हैं कि भी मेरे सुवाल का जवाब पहले दें तो मैं दे देता हूं कि मुबशर साहब हमें मालूम नहीं है कि वो एक जरसुम क्यों मिला और बाकी के क्यों नहीं मिले अब आप बताएं कि वो बाकी के क्यों नहीं मिले मुझे तो नहीं पता पताएं जी मेरा टाइम खतम हुगा आप बोले जी मुझे इन्हों ने टाइम दिया है तो पहली बात तो मैं ये करूंगा कि बंदर कहा था मैंने हलांके इनको नहीं कहा था लेकिन वो इसके ओपर भी चड़ गए हलांके आपको तो खुशी होना चाहिए रक्स करना चाहिए ता यहां कैमरान करके ना लुड़िगा पंगड लादे इन्सान पैदा होगी है तो आपको फुश और अचाहिए आप टेंशन मीं आगी है अब इसके ओपर आपने फिर मुझे कह दिया जी मैंने तो कभी नहीं कहा ये मुफ्तिम बश्र को कि ये बंदर है ने तो मैं थाबत कर दूँगा कि ये बी बंदर है हमारी कों थी ह हमारी थी है कोई थी तो लेके हैं क्यों जूट बोलती है अपने वकत के अंदर आप सिवाए गपों के कोई और काम नहीं होता और जब हमारी बारी आती है जब हम कोई बात करते हैं उसको पर आप बस निकल जाती है अच्छा अगली बात ये थी मेरा सुआर उदर ही है के लिए किया जाता है बंदरों के लिए नहीं हाँ जी सब्जाई के नहीं सुआल होती ही मेरा रहना है सुआल नहीं मैंने बदलना अपने वकत पर जवाब दीजेगा मुझे तो तुझा फेर सुआल खा पी जाना है मिनूं पता है तो यह डाक्टर अलीस बेट साब आई है मारे मुष्टरम अस्सलाम अलेकूं और रहमतुल्ह बरकातों चले जी मैं आघा है माश्टर सहब से फिर बात होगी मैं टाइम अपना छोड रहा हूं माईक म्यूट करने लगा उंता वो जवाब राल मेंलके एक में एक मिंट जी एक मिंट मुटिभे साब एक मिंट सार एक मुफ्ती साहब मास्टर साहब ने आपका जवाब दिया है उन्होंने कहा है कि एक जरसूमा मिलता है ज्यादा नहीं मिलते हमें नहीं बता आप बताएं कि इस से आप क्या थाबत करना चाहते हैं आपने उसका जवाब नहीं दिया आप जवाब गोल कर गए हैं अब मेरी बारी है अब भी दुबारा ना मुबारी ले ले अच्छा मेरा टाइम शुरू है चाओरी भाई जी हाँ जी आपका टाइम शुरू होता है जी एक तो यह है कि मैंने मुबश्चर को यह नहीं कहा कि आप बांदर थे पहले दूसरी बात यह है कि यह वाद को वैसे चोड़ें स्वाल चोड़ें साब बात दफ़ा ना चोड़ना जोए ना वो मुश्किल हो जाता है क्योंकि इनन दुबारा रिपीट की है कि मैं बांदर के साथ दुबारा यानि वार बार रिपीट नहीं करूंगा तो यह डार्विन के नजरिया को लेकर यह बात कर रहे हैं यह मेरा नजरिया ने देनी है मैंने नहीं देनी है कि वो जर्सूमा जो है वो किसने मिलाया यह मैंने नहीं बताना है यह मुश्र ने बताना है उन्होंने पेश किया कि यह किसने बनाया है इनका मुतलब है कि अल्ला ने बनाया है तो अल्ला की एक्जिस्टंस बताएं कि अल्ला ने यह किया ह है जो जर्सुमा वाला है वो थाबत करें अच्छा दूसरी बात यह है कि मैं वो बंदर वाली बात जरा मुझे चुप दी है चौदरे भाई आप इतना भी बंदे को शरीफ नहीं होना चाहिए हज़रत आदम अलाद जो थी ना उनमें लड़के और लड़कियां थी यह बैन भाईयों की शादियों की पूरवज जो है ना वो बैन भाईयों के शादियें के हमारी नहीं है तो इतना सारा मास्टर साहब देखें जो जाती थोड़ी बहुती गुसे वाली बात है वो एक दो से रिक्वेस्ट है वो छोड़ दें और मुबश्यर को मुबश्यर शाह साहब कहें please क्योंके वो अमारे लिए भी मुहत्रम है बात यह है मुबश्यर साहब मुबश्यर साहब वो कहते हैं मास्टर साह नहीं मिलते इससे उप क्या साबत करना चाहते हैं खदा का वजूद क्य कि ज्यादा क्यों नहीं मिलते आप इसका जवाब दें कि ज्यादा इसलिए नहीं मिलते क्योंकि खुदा है ये नहीं है आप ने बताना है अब जी अच्छा बात ये है कि चोधी साब मैं आप दोनों से बात कर रहा हूं क्योंकि आप ने भी कहा कि मैं मुलहे दूँ ये टाक म पास्टरने ये बात कही है तो आप इसका यह रही कहसका है यह बखीजे बिल्बात है ते पही देखें दिबेट पूरा से इस अमें हर्चीज चलती है सबर मैं आप आपने मेरे बत के आ ही आप नहीं थाउ तर पारे उसले भी तो देखे ना, नहीं ये गल्ट बात है, कोई डीप एड के दर बड़ा कुछ यो दगालिया तक चल जाती है यार, यहां तो हम दगालिया भी नहीं ले रहे, बड़े स्लीके से गुफटकू कर रहे हैं, कम अज कम सबर तहमुल से बात तो करें ना, रही बात बंदर की, लो जी वो डार्वन का अकीदा तो मैं नहीं मानता, वो यही बात है, मुलहिद किसी को मानता किसी को है, मुलहिद किसी को नहीं नहीं मानता, आज मुलहिद का अकीदा को योरत है, को योरत है, किसी एक अकीदे नजरीय के ओपर मुलहिद टिकता ही नहीं है, साइ इसका एक कुल्या एक ही रहा है ही नहीं हमेशा हर दिन उटके एक नए आकिदा और नदरिया लेके आते हैं ये एक नए चूरी लेके आती हैं ये किदी चीज़ को मानते नहीं है बंदर के ओपर ये इतना टपें हैं तडफें हैं कल तक तो इनके बाप जादा कहते हैं हम क्या थापत होगी हैं बंदर साबत होगी है चल लग तो तो अनुटे खुश हो रहां चाहिए थै के मुले तो सारे या अपनी बहन बाजीगों और माओं के साथ वह गेम जाते हैं तुम्हें तो खुश हो रहा चाहिए तो तुम्हें तो चिनना तो नहीं यार अपने को पूछ रहा हूं अगर आप फिर भी जवाब नहीं देना चाहते तो मेरी नजर में तो आप ड़न है और एक मिन्ट मस्टर साब अगर आप मुझे ये बार बर कहते हैं कि आप कभी स्वाल है आप मुलहद हैं चले मुझे आप रकार्ड कर ले सो सो दफ़ा मैं खुद मुल करें क्यों तनसे बाद नहीं आते उनका स्वाव उनका जवाब यह मास्टर साहब का एक जर्सूमा मिलता है सारे नहीं मिलते मुझे नहीं पता आप ने यह मसाल दी खुदा को थाबत करने के लिए आप बताएं कि एक इसलिए मिलता है कि वहां पे खुदा है आप उसका जवा मैं यूंफ आ कि आ पर जाना के लिए एक बात काफी होती है। जी आपके पास दो मैं प्योंड़ टो नहीं हो कि रिपीट करते वहां, साब डिबेटों में चलता है विसे तोड़ा सुनते भी होते हैं अधों किया होई है? दोबारा तन सुना करना है? या तुसी लाइ दियो या तुसी लाइ दियो तुसी तुसी लोना लाइ दियो वैसे. चोड़ दे, मुफ्ती साब इन दोनों को छोड़ें, आप लोग चलेगे चलें ठीक है चोधरी बात ये है कि इनको अंदाजा हो गया था ये इनको अंदाजा हो गया था जवाब नहीं है तो तन्स करते हैं और लड़ाई करके निकलने के कुशी करते हैं जिन हाँ जी बिल्कूर अखल में है हस्ति पारी ताला का सबूत देने हैं हाँ और इन तो यह है इनका इनका यह होता है कि यह हमसे हमारे मृटसी यह निकल वा यह कि खुडा नहीं है हो कहता है, मैं खुदा आख पिल्यव नहीं करता हूं है? आप उसको कैसे समझाएंगे? इसलिए समझाएंगे कि आप बार्ड आपके खिर्द करते तो आप वो जो मैं यही कहना को शुरू में जो आपने कहा था कि मैं मैं यह मुझे सवाल कि लोग लोग भी करते है झाल झाल